हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Cricket Expert में। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच एशेज टेस्ट सीरीज का चौथा टेस्ट मुकाबला सिडनी में 5 जनवरी से खेला जाना है। इससे पहले खेले गए तीन टेस्ट मुकाबले ऑस्ट्रेलिया ने बैक टू बैक जीत के पांच टेस्ट मैचों की इस सीरीज में तीन शून्य की अजेय बढ़त बना ली है और एशेज सीरीज का 2021-22 का एडिशन पहले ही अपने नाम कर लिया है। चौथा टेस्ट मुकाबला दोस्तों सिडनी के मैदान में खेला जाना है और आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं सिडनी के pitch report के बारे में और बताएंगे कि सिडनी की पिच कैसे ऑस्ट्रेलिया की अदर पिचों से अलग है और ये अलग तरह से खेल दिखाती है। पूरा कवरेज बनाने वाले हैं, बताएंगे टेस्ट मैच के कौन से दिन कौन से समय पर ये कैसा रंग दिखाने वाली है। तो बेहद मनोरंजक वीडियो होने वाला है, कहीं भी स्किप किए बिना अंत तक जरूर बने रहिएगा। इससे पहले दोस्तों आपसे कहना चाहेंगे, चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि अगर आप क्रिकेट को पसंद करते हैं तो चैनल के माध्यम से क्रिकेट संबंधी सारी छोटी बड़ी अपडेट आपको देने के साथ साथ सभी मैच की बेस्ट ड्रीम इलेवन टीम बिल्कुल फ्री में आपको दी जाती है। दोस्तों बात करें सिडनी के ग्राउंड की, तो सिडनी ऑस्ट्रेलिया के सबसे पुराने ग्राउंड में से एक है जहां पर क्रिकेट खेला जाता है और यहां पर हर साल फर्स्ट वीक में न्यू ईयर के यहाँ पर टेस्ट मुकाबला खेला जाता है और इस बार एशेज टेस्ट सीरीज का चौथा मुकाबला यहाँ पर 5 जनवरी से खेला जा रहा है। बात करें इस पिच के पांचों दिन के खेल के बारे में, उससे पहले यहाँ के पिछले इतिहास देखने का हम प्रयास करें तो यहाँ पर अब तक कुल मिला के 109 मुकाबले हुए हैं और जिसमें 47 बार पहले बैटिंग करते हुए और 41 बार बाद में बैटिंग करते हुए टीमें जीती हैं। पहले इनिंग का एवरेज स्कोर 317, दूसरे इनिंग में 313, तीसरे इनिंग में दो सौ बावन और चौथे इनिंग में मात्र 170 रन बन पाते हैं। तो वहीं हाईएस्ट टोटल की बात करें तो यहां पर भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सात विकेट के नुकसान पर 705 रन का बड़ा टारगेट बनाया था। तो वहीं पर लोएस्ट टोटल में ऑस्ट्रेलियन टीम इंग्लैंड के खिलाफ मात्र बयालीस रनों पर ऑल आउट हो गई थी। इसके बाद दोस्तों बात करें इस पिच की जो इस बार खेला जाना है चौथा टेस्ट मुकाबला, तो इस पिच को देखते हुए ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि यहाँ पर इस बार बैटिंग करना ज़्यादा आसान रहने वाला है ऑस्ट्रेलिया के बाकी पिचों की तुलना में, और ये थोड़ा कुछ भारतीय उपमहाद्वीप के पिचों से मिलता जुलता असर यहाँ पर देखने को मिल सकता है। हालांकि ऑस्ट्रेलियन पिच यहां पर अपने पेस और एक्यूरेसी के लिए जानी जाती है, लेकिन निश्चित तौर पर यहां पर बल्लेबाजों को थोड़ा सा ज़्यादा लिबर्टी मिल सकती है बाकी के पिचों की तुलना में। बात करें पहले दिन के खेल में, तो हालांकि पहले दिन का पहला घंटा निश्चित तौर पर तेज गेंदबाजी ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा, लेकिन इसके बाद बैटिंग करना थोड़ा सा आसान हो सकता है।
इसके बाद दोस्तों हम बात करें मैच के दूसरे दिन की, तो मैच के दूसरे दिन यहाँ पर बैटिंग करना थोड़ा सा और आसान हो सकता है और हो सकता है कि यहाँ पर ढेरों स्कोर देखने को मिल जाए। हालांकि बीच-बीच में क्वालिटी बॉलर्स, चाहे वो तेज गेंदबाज हो या इफेक्टिव स्पिन गेंदबाज, थोड़ा बहुत मदद ले सकते हैं पिच से, लेकिन कुल मिला के यहाँ पर अच्छी क्रिकेट देखने को मिलने वाली है। मैच के तीसरे दिन दोस्तों ठीक-ठाक बैटिंग देखने को मिलेगा, लेकिन दोपहर के बाद से यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन पिच के उलट यहाँ पर थोड़ा सा पिच में क्रैक्स दिख सकती हैं और स्पिनर्स के लिए ये फेवरेबल कंडीशन बनती जाएंगी। मैच के चौथे दिन यहाँ पर मिला-जुला खेल देखने को मिल सकता है और कुल मिला के यहाँ पर जैक लीच और नाथन लियोन जैसे गेंदबाज मैच के चौथे और इसके बाद मैच के पांचवें दिन हावी होते नजर आ सकते हैं। तो कुल मिला के यहाँ पर खेल बेहद रोचक होने वाला है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या इंग्लैंड की टीम यहाँ पर अपना हार का सिलसिला खत्म करके पहला टेस्ट मुकाबला जीत पाएगी या इंग्ला-, इंग्लैंड को मिलने वाली है एक और बड़ी हार? कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।